हाई गाइस, कैसे हैं आप सब। IPL 2024 का मैच नंबर 69, एक तरफ है सनराइजर्स हैदराबाद, दूसरी तरफ है पंजाब किंग्स। ये मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर सनराइजर्स हैदराबाद जीतती है तो टॉप टू में आने का मौका बनेगा, अदरवाइज तीसरे चौथे नंबर पे तो रहेंगे ही। तो मैच बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, कौन सी टीम जीतेगी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ड्रीम इलेवन टीम भी बताई जाएगी। 19 मई को शाम साढ़े तीन बजे से राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में मुकाबला खेला जाएगा। संडे का दिन है, डबल हेडर का दिन है, दिन के दो मुकाबले हैं। दोनों टीमों के हालचाल से शुरुआत करते हैं। तो सनराइजर्स का आखिरी मैच लखनऊ के सामने था, लखनऊ ने एक सौ पैंसठ बनाया था और एसआरएच ने सिर्फ 9.4 ओवर में एक सौ सड़सठ बना लिया, वो भी विकेट बिना विकेट खोए। बैटिंग देखिए क्या जबरदस्त रही। अभिषेक शर्मा ने 75 बनाए, हेड ने 89 का स्कोर किया। ये इनका आखिरी मैच नहीं है, आखिरी मैच इनका बारिश के कारण धुल गया था, मतलब आखिरी उस मैच को हम डिस्कस कर रहे हैं जो पूरा खेला गया था, ठीक है। गेंदबाजी की बात की जाए तो भुवनेश्वर कुमार बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं, चार ओवर में बारह रन खर्च किए। पैट कमिंस थोड़े महंगे साबित हुए, यहाँ पर शहबाज ने अच्छी गेंदबाजी की और ब्यास कात भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। साथ ही साथ टी नटराजन पिट गए, बट हाल फिलहाल में इन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी करी है। तो गेंदबाजी तो ओके ओके रही है, बट अब धीरे धीरे भुवनेश्वर कुमार के फॉर्म में आने से टी नटराजन, भुवनेश्वर कुमार और पैट कमिंस विकेट्स ले रहे हैं, तो ये तीनों अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। तो गेंदबाजी भी धीरे धीरे लय में आ रही है और बल्लेबाजी में तो ये दोनों ही मैच चला रहे हैं। अभिषेक शर्मा और हेड अगर ये दोनों खेल गए तो सिंगल हैंडली मैच चला दे रहे हैं और एक सौ पैंसठ सिर्फ 9.4 ओवर में चेस करना बहुत बड़ी बात होती है। यहाँ पर दो सौ सड़सठ की स्ट्राइक रेट से अभिषेक शर्मा और दो सौ छियानवे की स्ट्राइक रेट से जो है हेड बैटिंग करते हुए नजर आए। आठ छक्के जड़े जो है हेड ने, छः छक्के जड़े अभिषेक शर्मा ने। और मिडिल ऑर्डर में भी नीतीश रेड्डी हैं, इनके पास अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। क्लासन है, अब्दुल समाद, शहबाज, काफ़ी बल्लेबाज है, बट जो इनकी मेन स्ट्रेंथ है वो है इनके दोनों ओपनर्स, जो कि बहुत ही ज़्यादा भयानक फॉर्म में हैं। प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिए टेन आउट ऑफ टेन यहाँ एसआरएच को मिला है। अगर बात की जाए पंजाब की तो पंजाब का आखिरी मुकाबला राजस्थान के रॉयल्स के सामने था। एक सौ चौवालीस राजस्थान रॉयल्स ने बनाया था और सिर्फ अठारह दशमलव पाँच ओवर में पंजाब किंग्स ने चेस कर लिया पांच विकेट खोकर, जिसमें सैम करन कैप्टन ने तिरसठ रन बनाए, उसके अलावा जितेश शर्मा ने बाईस, आशुतोष ने सत्रह और राइले रोशो ने बाईस बनाए। साथ ही साथ शशांक का बल्ला नहीं चला। बल्लेबाजी काफ़ी अच्छी है इनकी, हालांकि अब जॉनी बेयरस्टो ये मुकाबला नहीं खेलेंगे, शिखर धवन भी नहीं खेलेंगे और सैम करन भी नहीं खेलेंगे। तो ऐसे में जितेश शर्मा टीम को लीड करने वाले हैं। और गेंदबाजी की बात की जाए तो सैम करन अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे, दो विकेट यहाँ निकाले, बट ये मुकाबला नहीं खेलेंगे। अर्शदीप ने अच्छी गेंदबाजी करी, बड़े दिनों के बाद इकोनॉमी पे कंट्रोल कर पाए। नेथन एलिस आए हैं जिनकी वजह से गेंदबाजी और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है और अच्छी शुरुआत रही नेथन एलिस की। हर्षल पटेल लगातार विकेट ले रहे हैं, राहुल चहर भी अपने आप को काफ़ी इंप्रूव किए हैं। प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिए टेन आउट ऑफ टेन मिलता है इनको, बट बैटिंग में काफ़ी फेरबदल होगा। यहाँ पर बैरिस्टो नहीं होंगे, उसके अलावा जो है सैम करन नहीं होंगे और लियम लिविंगस्टोन तो होंगे ही नहीं।
ठीक है, तो प्लेइंग इलेवन में आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं पॉइंट्स टेबल। तीसरे नंबर पे यहाँ पे एसआरएच की टीम, नौवें नंबर पे है पंजाब किंग्स की टीम। एसआरएच तेरह में सात जीते पाँच हारे हैं और पंजाब तेरह में पाँच जीते हैं आठ हारे हैं। छः नंबर यहाँ एसआरएच को और तीन नंबर पंजाब किंग्स को मिलता है। पिछले पाँच मैचों में तीन मैच हारी है एसआरएच की टीम। हाल फिलहाल में इनका मामला गड़बड़ाया है, ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है। वहीं पंजाब सिर्फ दो हारी है, तो यहाँ पे छः नंबर पंजाब को, चार नंबर यहाँ पे एसआरएच को मिलता है। हेड टू हेड बाईस मुकाबले खेले गए हैं, एसआरएच का दबदबा रहा है पंजाब के खिलाफ और बाईस में से सात मैच पंजाब जीती है। टेन आउट ऑफ टेन यहाँ एसआरएच को, four out of ten Punjab Kings को। प्लेइंग इलेवन देखा जाए तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर लीड करेंगे पंजाब की पंजाब की तरफ से जितेश शर्मा, ठीक है, जितेश शर्मा लीड करेंगे और उसके अलावा प्रभ सिमरन, राइले रोसो बहुत अच्छे ओपनर्स हैं तो ओपनिंग करने आएंगे। हरप्रीत सिंह भाटिया बैटिंग करेंगे तीसरे नंबर पर, शशांक सिंह तो हैं ही, आशुतोष शर्मा, ऋषि धवन भी खेलेंगे। तो इस तरीके से इनकी बैटिंग पेपर पे उतनी ताक, ताकतवर नज़र तो नहीं आ रही है, बट इनके पास दो तीन गेम चेंजर है, राइले रोसो, शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा, जो कि कभी भी किसी भी वक्त मैच चेंज कर सकते हैं और एसआरएच अपने विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ आ सकती है। आइए बिना किसी देरी के बैटल शुरू करते हैं। तो ट्रेविस हेड के सामने ओपनिंग में होंगे Rilee Rossouw. Travis Head 89, 48, 58 back to back बड़ी पारियां खेल रहे हैं और तीन तीन सौ के स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर रहे हैं। राइले रोसो के लिए भी सीजन अच्छा गया है, यहाँ छब्बीस, यहाँ तैंतालीस, यहाँ इकसठ, यहाँ बाईस अच्छे रन किए हैं, बट ट्रेविस हेड बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में, बहुत ही एक अलग लेवल की बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो यहाँ पर ट्रेविस हेड को ज़्यादा रेट किया जाएगा। छः पारियों में दो सौ इकहत्तर इस वेन्यू पर है, चौवन का एवरेज है। अभिषेक शर्मा के सामने प्रभ सिमरन। प्रभ सिमरन ने इस साल बहुत अच्छी बल्लेबाजी की है, तीस, चौवन, इकतीस, आर आर इनके खिलाफ भी, एस आर एच के खिलाफ भी एक फिफ्टी है, बट इनसे ज़्यादा बेटर बैटिंग करी है अभिषेक शर्मा ने। यहाँ पचहत्तर बनाया, उसके अलावा बीच में कुछ फ्लॉप पारियाँ भी हैं, थर्टी प्लस, एटी प्लस, बहुत सारे अच्छे स्कोर्स आए हैं अभिषेक शर्मा के बल्ले से। तो यहाँ पर अभिषेक शर्मा को मैं ज़्यादा रेट करूँगा। हालांकि कंसिस्टेंसी की बात की जाए तो प्रभसिमरन की ज़्यादा रही है। Opening battle obviously Sunrisers Hyderabad की ज़्यादा मजबूत है, असली स्ट्रेंथ है इनकी, तो टेन आउट ऑफ टेन और eight out of ten Punjab Kings को ओपनिंग बैटल के लिए। मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो नीतीश रेड्डी के सामने है हरप्रीत सिंह भाटिया। भाटिया का फॉर्म देखा जाए तो एक फिफ्टी पिछली पांच पारियों में देखने को मिल रही है और वो भी आईपीएल में नहीं आई है। वहीं नीतीश रेड्डी की बात की जाए तो छिहत्तर, सैंतीस, एक और मैच में चौंसठ रन बनाए थे और वो पंजाब के खिलाफ ही बनाए थे। तो सीजन बहुत अच्छा गया। नीतीश रेड्डी बहुत ही स्टेबल बल्लेबाज, स्टेबल ऑलराउंडर हैं, तो यहाँ पर मैं नीतीश रेड्डी को ज़्यादा रेट करूँगा। क्लासन के सामने शशांक, शशांक सैंतीस, सत्ताईस, पच्चीस, अड़सठ और भी अच्छी पारी आई है। एक छियालीस रन की पारी एस आर एच के खिलाफ आई थी। वहीं क्लासन बहुत ही क्लासी बल्लेबाज है, एक बयालीस का स्कोर उन्नीस गेंदों पे यहाँ हमें देखने को मिला और भी बड़ी बड़ी पारियाँ आई है, बट इस साल उतने कंसिस्टेंट नजर नहीं आए हैं और शशांक ने इनसे ज़्यादा बेटर बैटिंग करके इस साल दिखलाई है। पैंसठ का हालांकि एवरेज है यहाँ पे क्लासन का।
सनवीर के सामने जितेश शर्मा, जितेश शर्मा की बात की जाए तो आखिरी इनिंग जो खेले थे उसमें बाईस रन बनाए थे। यहाँ पर कैप्टन भी होने वाले हैं, बट इस साल फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है। सनवीर अभी तक अपने आप को साबित नहीं कर पाए, बट हालिया फॉर्म देखा जाए तो थर्टी प्लस के दो स्कोर देखने को मिल रहे हैं। मिडिल ऑर्डर में एस आर एच ज़्यादा मजबूत नजर आ रही है। क्लासन है इनके पास, नीतीश रेड्डी है इनके पास, बहुत अच्छे फॉर्म में। Ten out of ten S R H को, eight out of ten Punjab Kings को। लोअर ऑर्डर की बात की जाए तो अब्दुल समाद के सामने आशुतोष, आशुतोष ने आखिरी मुकाबले में सत्रह रन not out बनाए थे, उससे पहले तीन फ्लॉप पारियाँ, यहाँ सिक्सटी प्लस थर्टी प्लस के कई स्कोर आए हैं। उसके अलावा अब्दुल समाद का हाई स्कोर थर्टी सेवन रहा है और ये साल उतना अच्छा नहीं गया है। तो यहाँ पर आशुतोष को ज़्यादा रेट किया जाएगा, ज़्यादा बेटर बल्लेबाजी करके दिखाई और ज़्यादा भरोसा कमाया है। शहबाज के सामने Rishi Dhawan, Rishi Dhawan fifty four, ninety five, sixty five, बहुत ही अच्छा इनका डोमेस्टिक सीजन गया है और फॉर्म हाल फिलहाल में बहुत अच्छा रहा है। शहबाज ने भी अच्छी बल्लेबाजी की है, चालीस उनसठ, ये तो आईपीएल में ही हमने हमें देखने को मिला था। तो दोनों बहुत ही कमाल के ऑलराउंडर हैं और यहाँ पर मामला इक्वली नज़र आ रहा है। एक और बल्लेबाज इनके पास हरप्रीत बरार हैं लोअर ऑर्डर में पंजाब के पास, तो ये भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। लोअर ऑर्डर में दोनों टीमों को मैंने इक्वली रेट किया है, eight out of ten marks दोनों टीमों को दिया हुआ है। पेस अटैक की बात की जाए तो यहाँ पे पैट कमिंस के सामने है अर्शदीप। अर्शदीप हर मैच में एक एक दो दो विकेट लिए हैं, बट हर मैच में इनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा बेकार रही है। सामने है पैट कमिंस जो कि ये भी हर मैच में एक एक दो दो विकेट लगातार लेते हुए नजर आए, बट इकोनॉमी इनके साथ भी कंसर्न रही है। तो यहाँ मामला इक्वल नजर आ रहा है। भुवनेश्वर और हर्षल की बात की जाए तो भुवनेश्वर लगातार दो विकेट तीन विकेट अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। हर्षल पटेल ये देखिए दो तीन तीन और टॉप स्कोरर में है, ये लीडिंग विकेट टेकर की लिस्ट में आते हैं। तो भुवनेश्वर ने अच्छी गेंदबाजी करी है, अंत में करिए, स्टार्टिंग में नहीं कर रहे थे, बट हर्षल पटेल ने पूरे टूर्नामेंट के दौरान अच्छी गेंदबाजी करी है, तो हर्षल पटेल को ज़्यादा रेट किया जाएगा। जयदेव उनादकट और ऋषि धवन की बात की जाए तो जयदेव आईपीएल में लगातार गेंदबाजी कर रहे हैं और कभी अच्छा कभी बुरा जा रहा है। वही ऋषि धवन पहली बार खेलेंगे, हालांकि डोमेस्टिक सीजन में भी इनकी गेंदबाजी कुछ खास रही नहीं है। तो पेस अटैक में दोनों टीमों का डामाडोल हमें देखने को मिला, एक सा मामला देखने को मिल रहा है, ओके ओके दोनों का पेस अटैक है, तो nine out of ten marks दोनों टीमों को दिया है। स्पिन की बात की जाए तो विजयकांत के सामने है राहुल चहर। विजयकांत ने आखिरी मैच में अच्छी गेंदबाजी करी थी और यहाँ भी दो विकेट तीन विकेट दो विकेट लगातार लिए। वहीं राहुल चहर भी दो दो तीन तीन विकेट लगातार लेते हुए नजर आए, ये भी अच्छी गेंदबाजी करे, आखिरी मैच में किफ़ायती गेंदबाजी करी थी। और शहबाज के सामने हरप्रीत बरार, हरप्रीत बरार को एक ये दो विकेट छोड़ दिया जाए तो विकेट नहीं मिला है, बट अच्छी गेंदबाजी करी है, ठीक ठाक गेंदबाजी करी है। वहीं शहबाज को तो पिछली पांच पारियों में एक भी विकेट नहीं मिला है। तो स्पिन अटैक में राहुल चहर के चलते पंजाब थोड़ी ज़्यादा मजबूत नजर आ रही है, तो एट आउट ऑफ टेन और सेवन आउट ऑफ टेन यहाँ पे सनराइजर्स को मिलता है। इंपैक्ट की बात की जाए तो नेथन एलिस ने आखिरी मुकाबले में अच्छी गेंदबाजी करी थी, एक विकेट लिया था, किफ़ायती गेंदबाजी करी थी, यहाँ दो विकेट तीन विकेट देखने को मिला है। एसआरएच के लिए अब तीन विकेट का एक प्रदर्शन है। सामने टी नटराजन जो कि दो तीन मैचों से विकेट तो नहीं लिए, लेकिन दो विकेट दो विकेट तीन विकेट कई सारे मैचों में अच्छा इंपैक्ट डाला है। तो यहाँ पर इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट में एसआरएच को टेन आउट ऑफ टेन और एट आउट ऑफ टेन पंजाब को मिलता है। पिच की बात की जाए तो राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में मुकाबला खेला जाएगा। वैसे तो एक ज़माने में ये विकेट गेंदबाजों को फेवर करती थी, बट इस वक्त एसआरएच की स्ट्रेंथ इनकी बल्लेबाजी है, तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट बनाई जा रही है। फाइव एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट यहाँ पे होम एडवांटेज के लिए मिलेगा एसआरएच को और दो सौ चालीस दो सौ पचास हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मैच में अगर एसआरएच पहले बैटिंग करती है तो।
छिहत्तर मैचों में एक सौ पैंसठ का एवरेज स्कोर है, पैंतीस मैच डिफेंड, चालीस मैच चेस हुए हैं, पैंतीस बार एक सौ पचास से नीचे, बारह बार एक सौ पचास से एक सौ सत्तर, बारह बार एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे और सत्रह बार वन नाइन्टी प्लस बना है। पहले यहाँ पे ज़्यादा बड़े स्कोर नहीं होते थे। छिहत्तर मैचों में चार सौ चौबीस विकेट पेसर्स ने और एक सौ सतासी विकेट स्पिनर्स ने यहाँ पर लिए हैं। फाइनल स्कोर बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। लास्ट में ये एस जरूर लगाए अगर आप सर्च करते हैं at the rate Indian news expert, otherwise आप comment बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। देखो, फेक से बच के रहना है। फाइनल अपडेट, टीम और भी बहुत सारे न्यूज़ अपडेट्स, प्रेडिक्शन, असली वाला प्रेडिक्शन टेलीग्राम पर ही आता है और वर्ल्ड कप भी आ रहा है तो टेलीग्राम से जरूर जुड़िए। फाइनल स्कोर कुछ इस तरीके से है। एसआरएच को मिले हैं 89 आउट ऑफ 100, वहीं पंजाब को मिले हैं 72 आउट ऑफ 100 मार्क्स, यानी कि the winner is Sunrisers Hyderabad. जी हाँ, according to me Sunrisers Hyderabad में be the winner of this game. बाकी पंजाब के लिए कुछ बचा नहीं है, नया कप्तान और कुछ नए खिलाड़ियों के साथ ये टीम उतरने वाली है, तो आउट ऑफ बॉक्स कुछ कर सकती है। आपको क्या लगता है, सारे जीतेगी या फिर पंजाब? comment करके जरूर बताइएगा। एसआरएच के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मुकाबला है। सेफ टीम देख लेते हैं तो यहाँ क्लासेन, प्रभसिमरन है, Rilee Rossouw captain Head, vice captain Abhishek, Shashank Singh, Shahbaz Ahmed, Nitish Reddy, Pat Cummins, Harshal Patel और टी नटराजन नजर आ रहे हैं। उसके अलावा जीएल टीम देखा जाए तो यहाँ कैप्टन क्लासेन है, Rilee Rossouw, Head, Abhishek Sharma, Ashutosh Sharma, उसके अलावा vice captain Shashank Singh, Shahbaz Ahmed, Nitish Reddy, Pat Cummins, Harshal Patel और अर्शदीप यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।